आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे आप व्रत के दौरान खा सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये देखिए आलू ले लिए हैं और उसको छील लेना है। आलू को अच्छे से छील लेने के बाद हमें इसे इस तरीके से इसके स्लाइस कट कर लेने हैं। जैसे बटाटे की भुजिया काटते हैं ना, ठीक उस तरीके से आप इसको कट कर लीजिए। इसी तरीके से सारे आलू को कट कर लेना है और उसके बाद एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और उसमें ऑयल या घी आपको जो अच्छा लगे वो डाल लीजिए और थोड़ी सी ज़्यादा मिर्च डालिए। मिर्च को थोड़ा सा लाल करना है ताकि उसका थोड़ा सा तीखापन अच्छे से आए। उसके बाद फ्रेश करी पत्ता डाल दीजिए और हाँ, मैं जीरा डालना भूल गई थी, आप लोग बिल्कुल भी स्किप ना करें, जीरा ज़रूर डालिए। उसके बाद हमें आलू डाल देना है और आलू को अच्छे से भून लेना है। मीडियम फ्लेम पे आलू को भून लीजिए, मीडियम टू लो पे उसको अच्छे से हमें ब्राउन करना है आलू को। फास्ट में, व्रत में आप आराम से ये रेसिपी खा सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाती है क्योंकि ना उपवास में बहुत ज़्यादा कुछ करने का भी मन नहीं होता है कभी-कभी, तो इजीली जो बन जाए और अच्छा भी लगे खाने को वैसी कोई रेसिपी बनाने का मन करता है। तो ये देखिए आलू को इस तरीके से धीरे-धीरे हम लोग थोड़ा सा लाल कर लेंगे और वो पकते भी जाएंगे। और हाँ, अगर आप लोग सेंधा नमक खाते हैं तो आप लोग यहीं पे सेंधा नमक डाल दीजिए। मैं सेंधा नमक नहीं खाती हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ। जी हाँ, मैं चीनी यूज़ कर रही हूँ। इससे जो है ना आलू का फ्लेवर थोड़ा सा तीखा, क्योंकि मिर्च ज़्यादा डाली है, और थोड़ा सा मीठा अच्छा फ्लेवर आता है। आप लोग इस तरीके से बना के देखिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और अगर आप सेंधा नमक खाते हैं तो आप यहाँ पे सेंधा नमक डाल दीजिए। इसके बाद यहाँ पे ये देखिए, ये पीनट है जो मैंने रोस्ट करके मिक्सर में थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया है। इस तरीके से ये आपको रखना है। मैं नवरात्रि शुरू होने के पहले ही इस तरीके से तैयारी करके रख लेती हूँ। तो अगर आप, आप लोगों का व्रत है तो आप लोग भी इस तरीके से रखिए तो आपको इजी रहेगा डिश बनाने में। और यहाँ तीन से चार चम्मच आपको इसमें ऐड कर देना है। ये देखिए, इससे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी हो जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। दही के साथ, गर्मा-गर्म दूध के साथ आप इसको खा के देखिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। बाय।